Boss की पूरी हिस्ट्री में हर तरह के अजीबोगरीब कारनामे होते हुए तो आपने देखे ही होंगे। Bigg boss वाले अपने शो की टीआरपी के लिए क्या कुछ नहीं करते, ये तो सभी दर्शक जानते ही हैं। और ये भी जानते हैं कि Bigg boss के मेकर्स कंट्रोवर्सी को कितना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि ये पूरा शो ही बेस्ड है कंट्रोवर्सीज पर। और हम लोग इंटरनेट की सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी टिकटॉक वर्सेस यूट्यूब को कैसे भूल सकते हैं। तो इस बार Bigg boss के मेकर्स को मौका मिल चुका है इसी कंट्रोवर्सीज को भुनाने का। और फाइनली Bigg boss के मेकर्स ने एक ऐसा काम कर दिया है जो कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था। इसी कंट्रोवर्सी के दो मेन लीड या कहें मेन कैरेक्टर mr faisu और elvish yadav, जो कि इस कंट्रोवर्सी का अहम हिस्सा थे, दोनों को साथ लाकर खड़ा कर दिया है। आज यानी कि संडे के वीकेंड के बारे में हमें ये दोनों एक साथ एक ही स्टेज पर खड़े हुए दिखाई देंगे। जियो सिनेमा ने अभी कुछ देर पहले एक प्रोमो आउट किया है जिसमें कि ये दोनों हमें साथ में स्टेज शेयर करते हुए अनिल कपूर के साथ बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जैसा कि जाहिर है इन दोनों में छोटी मोटी नोकझोंक हमें यहाँ दिखाई दे रही है, पर पूरी बात क्या हुई है वो आज के एपिसोड में हमें पता चल जाएगी। जब से इन दोनों के फैंस को पता चला था कि ये दोनों साथ में Bigg boss में आने वाले थे, तब से ही माहौल काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ था और फैंस यही सोच रहे थे कि आखिर जब ये दोनों एक दूसरे के सामने आएंगे तो क्या बातचीत होगी और क्या माहौल होगा दोनों के बीच में। कुछ लोगों को इस बात पर यकीन भी नहीं हो रहा था कि ये दोनों हमें साथ में एक शो में दिखाई दे सकते हैं। काफ़ी सारे लोग ये कह रहे थे कि हो सकता है कि अलग-अलग टाइमिंग पर ये दोनों आए, बट यहाँ पर ये दोनों एक साथ स्टेज पर नजर आए हैं। तो देखने में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि ये दोनों आखिर क्या बात करते हैं और अपने अपने दोस्त जो कि Bigg boss के अंदर इस टाइम पर है उनको क्या सलाह देते हैं। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो साथ। बाय।